हरे कृष्णा। आज हम जो है एकादशी के विषय में चर्चा करेंगे। तो एकादशी से जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्न आ रहे हैं कि माता जी हम किस प्रकार से एकादशी का व्रत करें।
एकादशी का व्रत करना कोई मुश्किल नहीं है, कोई भी इसे कर सकता है। एक दिन पहले से ही हमें ये ध्यान रखना है कि दूसरे दिन हमें क्या-क्या करना है। सुबह जल्दी उठना है, ब्रह्म मुहूर्त में चार बजे पाँच बजे उठ जाएं, स्वयं को स्नान आदि करके स्वच्छ करके चंदन तिलक लगाएं, भगवान को स्नान करवाएं, उनको अच्छे वस्त्र पहनाएं, फिर उसके बाद में उन्हें जो है उनका श्रृंगार करें, उनको चंदन तिलक वगैरह करें। जिस चंदन से हम तिलक लगाते हैं उससे भगवान को तिलक नहीं लगाना है, हमको भगवान को चंदन घिस के तिलक लगाना है। और हम जो चंदन लगाते हैं उसे गोपी चंदन कहते हैं। तो गोपी चंदन जो है खासकर गोपियों के शरीर से बनी हुई मिट्टी से बना हुआ चंदन है जो हम भक्तों के लिए है। उसके बाद में तुलसी जी की सेवा का भी उतना ही महत्व है, तो तुलसी जी को जल अर्पण करें, उन्हें पुष्प अर्पण करें। और दसवीं के दिन ही तुलसी पत्र ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हमें जो है चुनकर रख लेने चाहिए, क्योंकि एकादशी के दिन और द्वादशी के दिन तुलसी पत्र नहीं तोड़ने हैं। तो जितनी चाहे मंजरी और तुलसी जी आप भगवान के लिए अर्पण करने के लिए, उन्हें भोग लगाने के लिए पहले से ही रख लें। उन्हें बाल भोग लगाएं, उसके बाद में उनकी मंगला आरती करें। मैं पहले भी कई वीडियो में बता चुकी हूँ मंगला आरती कैसे करते हैं। तुलसी जी की आरती का भी उतना ही महत्व है, तो तुलसी जी की आरती भी बाकायदा गाकर अच्छी तरह से की जाती है, तो वो भी बताई है। फिर भगवान को प्रणाम करें और उनसे जो है हमारे व्रत पूर्ण होने के लिए प्रार्थना करें कि मैं जाने कितने ही जन्मों से जो है आपको भूल चुका हूँ और इस जन्म में मुझे याद आया है, तो मैं अच्छी तरह से आपकी सेवा भक्ति करके अपने सभी पापों से निवृत्त होकर जो है इस जन्म मृत्यु के चक्र से छूटकर वापस अपने घर भगवत धाम आपके पास आना चाहता हूँ और मेरे इस व्रत को सफल करवाइए। इस प्रकार की भगवान से प्रार्थना करें, आरती वगैरह लें और उसके बाद में अपना जप करें। जब आप कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं, ऐसा कोई नियम नहीं है कि जब आपको इतनी बजे करना है। हाँ, ब्रह्म मुहूर्त में करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जप ज़्यादा प्रभावशाली होता है। लेकिन यदि आपको समय नहीं है किसी कारण से, तो सुबह सुबह जितनी माला हो सके उतनी माला कर लें। बाद में जप जितने टाइम में आप करना चाहें, रात के बारह बजे तक आप कर सकते हैं। अधिक से अधिक जप करने का प्रयास करें, पच्चीस माला, सोलह माला, पचास माला, चौंसठ माला, जितना आप कर सकें अधिक से अधिक जप करें। भगवान के विग्रहों को बहुत अच्छी तरह से सजाएं, तैयार करें। कहने का तात्पर्य ये है कि अपनी एक एक इंद्री को भगवान की सेवा में लगाना है, आँखों को, जीवा को, इसी प्रकार से हाथों को और अननेसेसरी हमें टॉकिंग नहीं करनी है, जैसे किसी के साथ में कोई भी व्यर्थ की वार्तालाप, भक्तों के साथ में रहें और ऐसे लोगों से ज़्यादा ना मेल-जोल करें जो लोग हमें भक्ति से दूर करते हों। अब आ गई है बारी प्रसाद की, तो भगवान के लिए हमें कोई भी हम भोग भगवान को लगा सकते हैं। भगवान को तो अन्न का भोग भी लगा सकते हैं, लेकिन हम अन्न ग्रहण नहीं कर सकते। तो यदि आप अन्न का भोग लगाएंगे तो उसका क्या करेंगे, तो आप फ्रीज वगैरह में रख दीजिए, दूसरे दिन ग्रहण कर लीजिए। एकादशी के दिन आप क्या खा सकते हैं, तो उस दिन आप या तो जल पीकर रह सकते हैं, निर्जला उपवास कर सकते हैं, या फल ग्रहण करके रह सकते हैं, या तो कुछ चीज़ें हैं जो उपवास में खाई जा सकती हैं, जैसे कि आप मूंगफली का तेल, घी, ऑलिव ऑयल और इसके बाद में आलू और आलू के पापड़, चिप्स वगैरह ये वो भी ले सकते हैं, कुट्टू का आटा, सिंगाड़े का आटा, फराली नमक ले सकते हैं। और इस प्रकार से कुछ सब्जियां भी ली जा सकती हैं, जैसे कैप्सिकम है, जो है गोभी है, पत्ता गोभी है, तो वो ले सकते हैं। दूध, दही, पनीर, इस प्रकार से शक्कर वगैरह, गुड़ आप ले सकते हैं उपवास में। और हमको भगवान को बहुत अच्छी तरह से सेवा देनी है, यानी कि जब भी हम भगवान को कुछ भी भोग लगा रहे हैं तो ऐसे ही भगवान के सामने हमें नहीं रखना है कुछ भी ले जाकर। यदि आप अनार, पपीता, तरबूज, केला इत्यादि भोग लगाते हैं, कोई भी फल, तो अच्छी तरह से उसे स्वच्छ कीजिए, साफ करके उसे छील कर, कट करके फिर उसे भगवान के सामने रखिए। ऐसे ही नहीं रखना है। उसके अंदर बहुत सारे कुछ ना कुछ चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कीड़े वगैरह, तो भगवान को हमेशा साफ करके, जैसे हमारे घर कोई मेहमान आता है तो हम उनको किस प्रकार से उनको सेवा प्रदान करते हैं, तो भगवान से तो उनसे भी कहीं ऊपर हैं, तो हमें तो उन्हें और भी अच्छी तरह से जो है सेवा प्रदान करनी चाहिए। तो इस प्रकार से आप जो है एकादशी का उपवास कर सकते हैं। अधिक से अधिक एकादशी के दिन जो है हमें जप के ऊपर हमें महत्व देना चाहिए, श्रवण के ऊपर महत्व देना चाहिए, यानी कि भगवान का विषय सुनना चाहिए और अधिक से अधिक जो है हमें भगवान का विषय ही पढ़ना चाहिए। अच्छी तरह से भगवान के भोग की थाली लगानी चाहिए, सही तरीके से सभी चीज़ों को हमें उनके लिए प्रसाद के रूप में रख, भोग के रूप में रखना चाहिए। जब वो प्रसाद बन जाए तो उसे जो है हमें फिर प्रसाद के रूप में ग्रहण करना चाहिए। जिन व्यक्तियों के पास में कुछ भी नहीं है, कई बार कमेंट आते हैं कि हम इतना भोग कहाँ से लगाएं, तो भगवान कभी भी कुछ भी नहीं मांगते हैं। भगवत गीता में कहते हैं पत्रम पुष्पम फलम तोयम, यदि आप प्रेम से मुझे पत्ता देते हैं, तुलसी जी का फल देते हैं, जल देते हैं, तो मैं उसे भी ग्रहण करता हूँ। तो यदि आप केवल तुलसी जी का पान रख के भगवान के सामने जल भी रख देंगे तो भगवान उसे भी ग्रहण करके प्रसन्न हो जाएंगे आपके ऊपर। तो बस अभी हम भगवान को भोग भी लगा देंगे।
और इसके बाद में आगे की जो भी पूरे दिन की हमारी जो क्रियाएं हैं उनके ऊपर हमें ध्यान रखना है कि अपनी इंद्रियों को हमें केवल भगवान की सेवा और भक्ति में लगा कर रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें जो है आ, हमें पढ़ना चाहिए, जैसे श्रीमद् भागवतम, भगवत गीता, कृष्ण बुक है, बहुत सारी ऐसी पुस्तकें हैं जो कि भगवान की पुस्तकें जिनको हम पढ़ सकते हैं और बहुत सारा जो है भगवान का विषय उसमें से जान सकते हैं। और हमें केवल भगवान का प्रसाद ही खाना चाहिए। और कई भक्त पूछते हैं ना, तुलसी जी का पान का क्या करते हैं, तो उसे भी हम प्रसाद के रूप में ग्रहण करते हैं। बस उतना ही चबाना है जितना कि आप निगल सके, इससे ज़्यादा जो है तुलसी जी के पत्र को नहीं चबाना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरा तुलसी जी का पत्र हम निगल जाएं, हम मनुष्य हैं, पशु नहीं है, हमारी नली छोटी सी है। टीवी में भी हम सुन सकते हैं, जो भागवतम वगैरह है उसको श्रवण कर सकते हैं। इस प्रकार से हमारा पूरा दिन निकल जाए और दूसरे दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके स्वयं भगवान को हम अच्छी तरह से स्नान करवा दें, खुद भी स्नान वगैरह करके चंदन तिलक करके भगवान की आरती वगैरह करके अच्छा सा उनके लिए भोग बनाना है और उसके बाद में उनके लिए भोग अर्पण करना है। सूर्य उदय के बाद आप कभी भी पारायण कर सकते हैं। यदि आपको समय पता है पारायण का तो उस समय में कीजिए, नहीं पता है तो सूर्य उदय के बाद कभी भी पारायण कर लीजिए। आप किसी भी पंडित से या कहीं मंदिर में पूछेंगे तो भी पारायण का समय आपको पता चल जाएगा। लेकिन यदि नहीं पता चलता है तो भी आप परेशान मत होइए। आप जो है सूर्योदय के बाद भगवान का प्रसाद ग्रहण करके, अन्न ग्रहण करके कर सकते हैं। हरे कृष्णा।